नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं सिक्स्थ ऑफ नवंबर 2023 के बारे में। 6 नवंबर 2023 का ये दिन आप सभी के लिए क्या लेकर के आ रहा है, आज के इस दिन में कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आप सभी के लिए बहुत ज्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आपको इस दिन को और ज्यादा बेहतर बनाना है, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं यहाँ पर कि आज का ये दिन आप सभी के लिए क्या मैसेज ऑफ द डे लेकर के आ रहा है, क्या रहेगा आज के दिन का महत्वपूर्ण संदेश। आज का दिन देखिए सोमवार का दिन है और हर सोमवार को कुछ चीजें कॉमन होती हैं, जैसे कि आने वाले सप्ताह के लिए चीजों को प्लान करना और साथ ही साथ क्या-क्या टारगेट पूरा करना है उसके बारे में सोचना, कौन-कौन सी स्ट्रेटजीज को हमें प्लान करके चलना है उसके बारे में सोचना और किस तरह से इस सप्ताह को अपने लिए बेहतर बनाना है इसके बारे में सोच करके आगे बढ़ना। इट मीन्स कि मंडे जो होता है वो नया वर्कलोड लेने का होता है और पुराने वर्कलोड को कवर करने का भी होता है। एंड हर सोमवार कुछ न कुछ नया लेकर के आता है, बॉडी में एक नई एनर्जी होती है। हर मंडे के दिन में आप महसूस करेंगे कि एक तरह से ऐसा लगता है कि हार्मोन्स बॉडी के जो है वो काफी ज्यादा एक्टिवेटेड हो चुके हैं और काम करने की एनर्जी काफी ज्यादा स्ट्रांग बन जाती है। सो, इसके पीछे एक बहुत अच्छा मैसेज छुपा हुआ होता है कि जब भी हम एक चीज को दिमाग में बिठा लें और जब भी हम सोच लें कि यहां से एक शुरुआत है, वो चीज अपने आप में हमारे लिए अच्छी बन जाती है या फिर उस चीज को पूरा करने के लिए हमें कहीं ना कहीं सपोर्ट मिल जाता है, साथ मिल जाता है और साहस मिल जाता है। इस वजह से हर सोमवार आपके लिए एक नई खुशियां लेकर के आने का मौका होता है। आपको पूरी जिंदगी में खुश रहना है तो हर मंडे को खुश रहना शुरू कर दीजिए। जैसे जैसे आप हर मंडे को खुश रहेंगे वैसे वैसे चीजें आपके लिए और बेहतर होते हुए नजर आएंगी। एंड ट्रस्ट मी, आप एक महीना करके देखिएगा, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि आपका महीना कितना शानदार गया है सिर्फ और सिर्फ मंडे को बैलेंस करके। और इसके साथ वैदिक रेमेडीज जब आप करेंगे तो ये चीजें आपके लिए और भी ज्यादा बेहतर हो जाएंगी। उम्मीद करता हूं कि मेरा मैसेज आप सम-, समझे हैं और इसको अप्लाई करके मुझे जरूर बताइएगा कि कैसा लगा। आज के दिन में क्या रहेगा गोल्डन विश टाइम, इसको पहले देख लेते हैं, जो एक महत्वपूर्ण समय आपके दिन के लिए बहुत ज्यादा खास बना देता है आपके दिन को। आज यहां पर देखा जाए तो सोमवार के इस दिन में 4 बजे का समय, दोपहर 4 से 5 का समय काफी ज्यादा अच्छा समय रहेगा। इस समय में आप कोई भी जरूरी काम करें, आपको अच्छा परिणाम देखने को मिल जाएगा। बात कर लेते हैं यहां पर आज के दिन में कौन सा अफर्मेशन आपके लिए बेहद खास रहेगा।
अफर्मेशन होता क्या है? बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है कि सर ये अफर्मेशन क्या चीज है। एक छोटा सा सेंटेंस, एक छोटा सा सेंटेंस बेस्ड ऑन एनर्जी आपके दिन को खूबसूरत बनाता है, आपके दिन में चीजों को आसान बनाता है और आपके एनर्जी को पॉजिटिव रखने में आपकी मदद करता है। इसी वजह से एक अफर्मेशन बहुत बड़ा रोल प्ले करता है हमारी जिंदगी में और डेली रूटीन की लाइफ में। आज के दिन में आप सभी को क्या करना है, अपने आप को मिरर के सामने खड़ा करना है और इस अफर्मेशन को तीन से चार बार बोलना है। प्लस अपने आप को एक ओपन स्काई में खड़ा करना है, खुले आसमान के नीचे खड़े होकर के इस अफर्मेशन को तीन से चार बार बोलिएगा, ये आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट लेकर के आएगा। नोट कर लीजिएगा please. I am ready and willing to receive all of the miracles and magic coming my way. I am ready and willing to receive all of the miracles and magic coming my way. ये आपको बोलना है कि इस जर्नी में, इस आने वाले सप्ताह में, आने वाले दिनों में जो भी मिरेकल्स एंड जो भी मैजिक्स मेरी लाइफ में होने वाले हैं वो सारे मैं रिसीव करने के लिए तैयार हूं, पूरी तरह से मैं तैयार हूं। अगर आप हिंदी में बोलना चाहें तो हिंदी में और इंग्लिश में बोलना चाहें तो इंग्लिश में, बट इसको बोलिएगा ज़रूर, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सा एंजल नंबर आपके लिए बहुत खास होने वाला है। आज का एंजल नंबर नोट कर लीजिएगा please, three seven five seven one three. बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक नंबर है। आज ये नंबर आपकी इनर सोल को पॉजिटिव करता है, आपकी स्पिरिचुअल पावर को इंक्रीज करता है और आपको स्ट्रांग बनाने में आपकी मदद करता है। तो आज इस नंबर को रिकॉल करिए और अपने दिन की शुरुआत करिए। डेफिनेटली सोमवार का ये दिन बहुत अच्छा जाता हुआ नजर आएगा। आज अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आज के दिन में आप सभी को वैदिक Remedies तो करनी ही है, बट आने वाला साल कैसा जाएगा ये भी मैं आपको बता देता हूं। आने वाले साल में दो इंपॉर्टेंट चीजें दिखाई देती हैं। पहली चीज, कोई मांगलिक आयोजन आप कर सकते हैं, कोई शादी करना है या फिर कोई एनिवर्सरी सेलिब्रेट करना है या कहीं ट्रैवल करना है, उसके लिए समय काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। वहीं पर एक्सपेंसेस काफी ज्यादा बढ़ते हुए दिखाई देते हैं और खर्चों की वजह से आपको कहीं ना कहीं थोड़ी सी परेशानी देखने को मिलेगी। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं, तो इसीलिए अपने खर्चों को थोड़ा सा कंट्रोल में रखिएगा और धीरे-धीरे अपने आप को बैलेंस करिएगा और पूरा साल आराम आराम से निकालने की कोशिश करिएगा, तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। उम्मीद करता हूं आप मेरी बात समझ गए होंगे।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पर वैदिक रेमेडीज के बारे में। छोटे छोटे से आसान से उपाय जो आपके दिन को और ज़्यादा बेहतर बना देते हैं। आज के दिन में, सोमवार के दिन में कौन कौन सी वैदिक रेमेडीज आपको करनी है, नोट कर लीजिएगा प्लीज। सबसे पहली चीज, सुबह सुबह जिस पानी से आप स्नान करते हैं उस पानी में एक लौंग लीजिएगा, छोटे छोटे टुकड़े उस लौंग के कर लीजिएगा और उस पानी में मिला दीजिएगा एंड उसके बाद उस पानी से स्नान कर लीजिएगा। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज घर की महिलाएं स्पेशली जब भी खाना बनाएं, खाना बनाते समय आटे में घी थोड़ा सा मिला दीजिएगा और उसके बाद उस आटे को गूंथ करके रोटी बनाइएगा। ये भी आज आपके लिए, परिवार के लिए, परिवार की खुशियों के लिए ये उपाय आपका काफ़ी ज़्यादा बेहतर काम करेगा। इसके अलावा आज के दिन में शिव जी की आराधना ज़रूर करें, ओम नमः शिवाय का जाप ज़रूर करें और अगर घर के आसपास कोई शिव मंदिर है तो वहां पर जाकर के बेल पत्र ज़रूर चढ़ा दीजिएगा, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज किसी विशेष कार्य से बाहर जाते हैं तो आप सभी ग्रे कलर, मैरून कलर और डार्क ब्लू कलर में से कोई भी कलर पहन सकते हैं या अपने साथ लेकर के चल सकते हैं। ये आपके कामों को आसान बनाने में आपकी मदद करेगा। आज के दिन में आप सभी अगर शादी नहीं हुई है और शादी करना चाहते हैं तो आज के दिन में रिश्तों को तलाशने की कोशिश जरूर करिएगा, क्योंकि आज का ये दिन रिश्तों को लेने के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है, किसी रिश्ते को सेलेक्ट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। आज के दिन में आप सभी के लिए स्पेशली राशियों में यहां पर मैं बता देता हूं, मेष राशि, कर्क राशि, सिंह राशि और मकर राशि के लिए दिन काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट लेकर के आ रहा है, तो आप सभी को कहीं ना कहीं अच्छा फायदा देखने को मिल जाएगा। और अल्फाबेट्स में यहां पर देख लिया जाए तो अगर आपके बर्थ का पहला जो अल्फाबेट लेटर है, सॉरी लेटर में यहां पर देख लिया जाए तो आपके बर्थ का पहला लेटर अगर वन है, थ्री है या फोर है तो आपको भी आज अच्छे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। अल्फाबेट्स में यहां पर देखा जाए तो अल्फाबेट्स में ए, सी, आई, के और एस आप सभी को अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। उम्मीद करता हूं सभी के लिए आज का दिन शानदार जाएगा, कोई परेशानी किसी को देखने को नहीं मिलेगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।